आज हम बात करेंगे Abhisar Sharma की, जो Abhisar Sharma कल तक तो बड़ा पत्रकार बन के एबीपी में खूब चिल्लाया करते थे। अब वो आज उनको एक चीज़ बताई कि वो अब वीडियो शेयर करने लगे, अपने वीडियो हमेशा फेसबुक पे लाइव करते हैं और हमेशा ये बोलते हैं कि लोकतंत्र में खतरे में है, लोगों को बोलने नहीं दिया जा रहा है। मेरे को लगता है वो सपने में भी मोदी मोदी चिल्लाते हैं, मोदी को ही गाली देते हैं। और आज उनका ट्विटर पे उन्होंने एक पोस्ट किया, Abhisar Sharma के नाम से आप ट्विटर पे चले जाइए, आप इनके ट्विटर पे जाइए। अब ये बार-बार अपना वीडियो शेयर कर रहे हैं। इन्होंने एक इस अपने इस वीडियो में कहा है कि एसपीजी ने प्रधानमंत्री मोदी को चार घंटे मतलब चार किलोमीटर चलने के लिए कैसे बोल दिया, क्या इनमें इतनी भी अकल नहीं थी। अकल तो मेरे को लगता है सबसे ज़्यादा इस Abhisar Sharma पे है कि ये जो बंदा कभी खेत में जाता है वहाँ रिपोर्टिंग करने और बोलता है कि जो ये जो ये धान देख रहे हैं ये धान है गेहूं, तो जो धान को गेहूं बताता है उस जितनी अक्ल किसी के पास नहीं होगी। जो पत्रकार गेहूं को धान बता सकता है उस पत्रकार का तो हम क्या कह सकते हैं। अब वो आज वो क्या कह रहे हैं कि अब ये बहुत बड़े अपने आप को पत्रकार हर विषय पे ये अपना, इनके बहुत सारे ट्वीट हैं। अब ये बात कर रहे हैं यहाँ पे सत्य वचन। आज प्रधानमंत्री मोदी ने जब ये कहा कि सोशल मीडिया पे गंदगी ना फैलाएं, स्वच्छता मन से ही नहीं, अब बहुत सारे लोगों को काम होता है कि वो नेगेटिव और उल्टी चीज़ें ही सपोर्ट और उनके वॉल वगैरह या कहीं भी शेयर करते हैं। तो प्रधानमंत्री का डायरेक्ट अटैक इन लोगों पे था, जैसे the wire और जैसे ये Vinod dua और Abhisar Sharma. अब ये गाली देने का काम तो यही लोग करते हैं, आप देख सकते हैं इनका गाली देने का काम क्या होता है। और आज ये खुल के सपोर्ट में यहाँ पे लिख रहे हैं, ये इनको बोल रहे हैं कि Abhisar Sharma सबसे बड़ा पत्रकार है और ये बता रहे हैं कि भाई जो भी अरेस्ट हुए भीमा कोरेगांव और प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ जो भी अरेस्ट हुए उनको बता रहा है ये निर्दोष और बोल रहा है कि भाई ये अमेरिका से इन्होंने ग्रीन कार्ड नहीं लिया और ये वहाँ के नागरिकता नहीं ले और मोदी भक्त विदेश में मोदी मोदी करते हैं और इनसे देखिए ये गर एक, मैं बताऊं, ये जो भी एक्टिविस्ट और एनजीओ चला के होते हैं, ये इनके दिल्ली में बड़े बड़े बंगले मज़े से बैठ के यहाँ रहते हैं और इनका इतना मोटा पैसा बिना काम किए और गरीबों को गुमराह करते हैं, गरीबों को, गरीबों के नाम पर गरीबों से का चंदा लोगों से बाहर से बड़ा डोनेशन लेते हैं और सरकार विरोधी और जो भी विकास विरोधी आंदोलन होते हैं उनका अगवा करते हैं। तो इनका एजेंडा इस तरीके से जो काम करते हैं उनको विदेश में कैसे काम करना, विदेश में तो आपको काम करना पड़ेगा, इस तरीके से तो आप एनजीओ चला नहीं सकते वहाँ, वहाँ तो आपको दिन रात मेहनत करनी पड़ेगी, अच्छा कंपटीशन करना पड़ेगा। वो तो भारत में ही है कि यहाँ एनजीओ खोल लो और बहुत सारा मोटा पैसा अपने घर में रख लो। अब
Abhisar Sharma का एक और देखते हैं।
अब ये Abhisar Sharma कह रहे हैं कि भाई ये निर्दोष हैं, ये वो हैं, तो ये बता सकते हैं कि 2007 से लेकर उससे पहले भी इन नक्सली सपोर्टरों को कांग्रेस सरकार ने अरेस्ट किया था, तब कहाँ चले गए थे ये? तब क्यों Abhisar Sharma ने, तब तो शायद ये तो बोलना भी नहीं जानते होंगे तब उतना ये, अब हमेशा आ जाते हैं और बोलते रहते हैं, कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं।
अब ट्विटर और फेसबुक, यूट्यूब का इनका एक ही काम है। और
दिल्ली में बैठे ऐसे पत्रकार हैं, बड़े-बड़े मोटी सैलरी लेते हैं और फिर ये बात करते हैं आदिवासियों की। तो अगर इतना ही आदिवासी प्रेम इस Abhisar Sharma को है तो क्यों ना ये उनके साथ जंगलों में चले जाते हैं जो ये बात बताते हैं कि सरकार को नहीं आना चाहिए यहाँ, यहाँ काम नहीं करना चाहिए, यहाँ विकास के काम नहीं होना चाहिए। तो Abhisar Sharma अपनी फैमिली लेकर छत्तीसगढ़ चले जाएं और छत्तीसगढ़ के जंगलों में रहें और वहाँ नक्सलियों के साथ अच्छा काम कर सकते हैं वो। तो इस तरीके से ये पत्रकार रूपी जो नक्सली बन चुके हैं अब, अब उनका आप बता सकते हैं कि क्या हो सकता है। फ़िलहाल तो ये मोदी विरोध में इतने अंधे हो गए हैं कि सब मी टू अर्बन Naxal, अर्बन नक्सली बन गए हैं। कभी जेएनयू वालों को सपोर्ट करते हैं, कभी किसी को सपोर्ट करते हैं, कभी कुछ। तो प्रधानमंत्री मोदी के विरोध में ये लोग हमेशा विरोध करते रहेंगे और इनका कोई एजेंडा नहीं है। इनके आँख में काला चश्मा लगा हुआ है और ये सिर्फ कांग्रेस की भाषा बोलना जानते हैं। जो कांग्रेस कहेगी वो कांग्रेस के अनुसार ही यही कहेंगे। इनको कभी कांग्रेस नहीं दिख सकती है, क्योंकि कांग्रेस वालों ने इनको मोटा पैसा भर रखा है इनके मुंह में और इनकी आवाज़ नहीं निकलेगी। क्यों कांग्रेस ने इनको अरेस्ट किया? लेकिन कांग्रेस पर ये सवाल नहीं करेंगे। जब कांग्रेस ने इनको सालों साल जेल के अंदर रखा तब कोई लोकतंत्र खतरे में नहीं था। आज मोदी सरकार ने इन पे एक्शन लिया तो सब लोकतंत्र खतरे में आ गए, मीडिया खतरे में आ गई, वामपंथी खतरे में आ गए, सब नक्सली बनने लग गए। तो बनिए आप नक्सली, लेकिन Abhisar Sharma जैसे लोग आप बेनकाब हो गए हैं। आप पत्रकार के नाम पर अब नक्सली ना बने, और नहीं तो जनता आपको जवाब देगी।